अपने नागपुर में तयार हुआ World Class Infrastructure केंद्री ये मंत्री श्री नितिन गड़करी जी के प्रयासों से नागपुर में 947 किलोमीटर लंबाई की सडकों पर काम शुरू हुआ जिसमें 540 किलोमीटर लंबाई की सडके तो बनकर तयार हो गई है बाकी सडकों को जल्द ही पूरा कर लिया जाएगा नागपुर जैसे शहर को उच्च गुनवत्ता वाला शहर बनाने के लिए और भी प्रयास किये जा रहे है इसमें Central Road Infrastructure Fund यानी CRIF के तहत 407 किलोमीटर लंबाई की सडकों का काम पूरा हुआ है महानगर निगम और नागपुर सुधार प्रण्यास द्वारा नागपुर में 2632 किलोमीटर लंबाई की सडकों का काम पूरा हुआ है नागपुर के लोगों को बहतर कनेक्टिविटी देने और बाहर से आने जाने वाले लोगों की ट्रैफिक सुविधा के लिए फ्लाइ ओवर से लेकर अंडर पास तक बनाए गए है 19,934 करोड रुपए की लागप से नागपुर के लिए ऐसा इंफ्रास्ट्रक्चर तयार किया गया है जिस से गली-गली तक चम-चमाती सडके पहुँच सके इसके अंतरगत शहर में 14 फ्लाइ ओवर और 11 पुलिया बनाए गए तो 7 रेलवे ओवर ब्रिज तयार किये गए जिन से रेलवे क्रॉसिक पर लोगों का समय और इंधन खराब ना हो 1697 करोड रुपे की लागत से 62 किलोमीटर लंबाई के आउटर रिंग रोड बन जाने से मुख्य शहर पर ट्रैफिक का दबाव बहुत कम हो गया है पहले डामर की सडके बारिश में धुल जाती थी लेकिन गड़करी जी की देखरेक में उच्च तकनीक वाले वाइट टॉपिंग यानी WT मार्ग ऐसे बन रहे हैं जो पीडियों तक चल सकें ये ऐसी सडके बनाई गई हैं जिन में सिर्फ नागपुर और आसपास के लोग ही नहीं चलेंगे बलकि इन पे चलकर ही शहर के विकास के लिए निवेश भी आ रहा है